Hello everyone, circle of education welcomes you. Englishliterature writer series में हम William Shakespeare को कर रहे हैं, जिसमें अब तक हम उनकी three great tragedies Hamlet, Othello और किंग लियर को बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियोस नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें। आज की इस वीडियो में हम इनकी फोर्थ ग्रेट ट्रेजेडी Macbeth को बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, नोट्स समझ आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम फुल टाइटल ही देख लेते हैं, द ट्रेजेडी ऑफ Macbeth, ये इसका फुल टाइटल है। इसको लिखा गया था 1606 में और जैसा कि टाइटल से ही पता चल रहा है ये क्या है, ट्रेजेडी है। सेटिंग जो है इसकी वो स्कॉटलैंड और इंग्लैंड में रखी गई है। इसकी ओवरऑल थीम की बात करें अगर तो वह एम्बिशन फॉर पावर है। थीम को हम आगे भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। और अगर ट्रेजिक फ्लो की बात करें, ट्रेजिक फ्लो क्या होता है ये पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं बाकी की तीन ट्रेजेडीज़ में। तो इसमें जो प्रोटैगनिस्ट का ट्रेजिक फ्लो है वो है ओवर एम्बिशन। Macbeth के लिए सोर्सेज क्या रहे हैं आइए देखते हैं। तो राल्फ फॉलिन्स्ट का जो क्रॉनिकल्स है वो तो देखो आपको हर जगह ही देखने को मिलेगा। तो इसमें भी जो है मेन सोर्स वो क्रॉनिकल्स ही है। अदर सोर्सेज की बात करें अगर तो वो डिस्कवरी ऑफ विचक्राफ्ट है जिसको लिखा था स्कॉट ने। और सेकंड सोर्स की बात करें तो वो है डेमोनोलॉजी जिसके राइटर हैं किंग जेम्स जो थे फर्स्ट। तो ये जो डिस्कवरी ऑफ विचक्राफ्ट है और डेमोनोलॉजी है, यहाँ से shakespeare ने जो सुपर नेचुरल एलिमेंट्स दिखाए गए हैं पूरे में, जिसमें विचेज हैं, घोस्ट हैं, तो इन सब के जो सोर्सेज है वो यहाँ से हमें देखने को मिलते हैं। ट्रेजिक फ्लो क्या है ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, ओवर एम्बिशन है। चलिए अब करेक्टर्स देख लेते हैं इस प्ले के सारे, मेजर और माइनर्स। फ्रेंड्स एक बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी फेमस प्लेज हैं ना shakespeare के, उन सबके माइनर करेक्टर आपको जरूर पता होने चाहिए। माइनर करेक्टर पे बहुत क्वेश्चंस बनते हैं और हमको जो है वो याद नहीं रहते हैं, या समरी में क्या करते हैं हम, हमें उनका जिक्र ही देखने को नहीं मिलता है, तो इसलिए हम पहचान ही नहीं पाते कि कौन से करेक्टर कौन से वर्क से लिखे गए हैं। तो जो प्लेस बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है उसके मेजर करेक्टर आपको पता होने चाहिए और जो बहुत फेमस प्लेज हैं उनके माइनर करेक्टर्स भी आपको पता होने चाहिए। तो चलिए अब करेक्टर्स देख लेते हैं। पहला करेक्टर जो है हमारा वो है किंग डंकन, जो कि किंग है स्कॉटलैंड के। किंग डंकन जो है वो स्कॉटलैंड के किंग हैं। इनके दो सन हैं, मैलकॉम और डोनलबेन। मैलकॉम जो है वो बड़े बेटे हैं किंग के और छोटे बेटे जो है वो डोनलबेन हैं। नेक्स्ट है Macbeth, जिनके नेम पे इस प्ले का टाइटल है। ये कौन होते हैं? जनरल होते हैं किंग डंकन की आर्मी में। इनकी जो वाइफ होती है लेडी Macbeth, ये भी बहुत ज़्यादा फेमस करेक्टर है। लेडी Macbeth ही जो होती है वो परसुएट करती है Macbeth को बहुत ज़्यादा किंग डंकन को मारने के लिए। ये हम अभी समरी में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है बैंको। बैंको भी क्या है? जनरल है किंग डंकन की आर्मी में और बैंको का जो सन है वो है फ्लियंस। अदर करेक्टर्स हैं Macduff, Rose, Lennox, Angus and Caithness. ये सब क्या है? स्कॉटिश थेन्स हैं। अदर करेक्टर्स हैं लेडी मैकडफ जो कि वाइफ है मैकडफ की, सिवार्ड है जो कि जनरल है इंग्लिश फोर्स का, जब इंग्लैंड का जिक्र आएगा तब इनका जिक्र आएगा। हिकेट है जो कि विचेस की यानी चुड़ैलों की भूतनियाँ जो होती हैं इसमें दिखाई गई हैं, उनकी क्वीन है, उनकी गॉडेस है। थ्री विचेस हैं इसमें जो कि बहुत फेमस है। पोर्टर एक करेक्टर है जो कि माइनर है लेकिन इंपॉर्टेंट है। ड्रंकन डोरमैन है Macbeth के कास्टल का, इसको आप गेट कीपर भी कह सकते हैं। और एज अ क्लाउन जो है इनको यूज़ किया गया है प्ले में। और करेक्टर्स की बात करें अगर तो इसमें मर्डरर्स हैं जिनको Macbeth हायर करता है मारने के लिए बैंको को, मैकडोफ की वाइफ को और उसके बच्चों को। तो ये हमने सारे करेक्टर्स डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं Macbeth की समरी को। तो बैकग्राउंड में क्या चल रहा है पहले हम ये देख लेते हैं। किंग ऑफ स्कॉटलैंड कौन है? किंग डंकन है, इनके सन है दो। पहला बेटा, बड़ा बेटा जो कि है मैलकम है, दूसरा है डोनाल्ड बेन। और किंग डंकन की आर्मी में, स्कॉटलैंड की आर्मी में दो जनरल दिखाए गए हैं, Macbeth और बैंको। ये दोनों कहाँ गए हैं? एक बैटल में गए हुए हैं, युद्ध करने गए हुए हैं नॉर्वे और आयरलैंड के साथ। नॉर्वे और आयरलैंड की आर्मी एक तरफ होती है और स्कॉटलैंड की आर्मी जो है एक तरफ होती है। तो Macbeth और बैंको जो है ना, ये जीत करके वापस आ रहे होते हैं। और किंग डंकन को जो है ये न्यूज़ मिलती है कि स्कॉटलैंड की जीत हुई है, तो किंग डंकन जो है वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। तो प्ले की जो शुरुआत होती है वो होती है हेट से। एक प्लेन मैदान है, वहाँ पे Macbeth और बैंको आ रहे हैं वापस स्कॉटलैंड, और यहाँ पे जो है इनको थ्री विचेस मिलती हैं। तो ये Macbeth से कब मिलती हैं? एक्ट वन के सीन थ्री में हमें थ्री विचेस देखने को मिलती हैं Macbeth से मिलती हुई। सीन होता है, बादल गरज रहे होते हैं, बिजली कड़क रही होती है, तीन विचेस आती हैं जिनकी दाढ़ी है, बियर्ड है, वो अपने आप को वियर्ड सिस्टर्स बोलती हैं। और वो Macbeth को कैसे एड्रेस करती हैं, वो Macbeth को कह के बुलाती हैं then of ग्लैमिस, जो कि ऑलरेडी Macbeth हैं इस वक्त। ये एक टाइटल होता है, एक पोजीशन होता है जो कि किंग डंकन ने Macbeth को दिया हुआ है। तो then of ग्लैमिस बोलने के बाद विचेस बोलती हैं, तो Macbeth क्या है ना, बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है कि इन विचेस को कैसे पता कि मैं then of ग्लैमिस हूँ। तो अब जो विचेस होती हैं ना, वो थ्री प्रिडिक्शंस करती हैं, प्रोफेसी करती हैं, समझ लो तीन भविष्यवाणी करती हैं, जिसमें से पहली होती है कि Macbeth जो है वो बनेगा then of काउडोर। दूसरी जो प्रोफेसी होती है वो होती है कि Macbeth will become the king of Scotland की then of काउडर बनने के बाद Macbeth जो है ना वो राजा बनेगा स्कॉटलैंड का। इतना सुनने के बाद अब Macbeth के साथ बैंको होता है, तो बैंको भी चाहता है कि वो उसके बारे में भी कुछ बोले। तो विचेस की थर्ड प्रोफेसी जो होती है वो बैंको के लिए होती है। तो विचेस उसको बताती हैं कि Macbeth के बाद जो बैंको के एयर होंगे, जो सन होंगे, वो किंग बनेंगे स्कॉटलैंड के। तो बैंको को तो कुछ नहीं मिलेगा, बैंको कुछ नहीं बनेगा, लेकिन बैंको क्या होगा, फादर होगा किंग्स का। तो तीनों प्रोफेसी कौन सी है ये आपको याद रखना है। पहली होती है कि then of काउडार बनेगा Macbeth, दूसरी होती है कि किंग बनेगा स्कॉटलैंड का, और थर्ड प्रोफेसी जो होती है वो अल्टीमेटली बैंको के लिए होती है कि उसके जो बच्चे हैं, जो बेटे हैं, वो आगे चल के Macbeth के बाद राजा बनेंगे स्कॉटलैंड के। तो अब जो होता है, जब इतना कुछ सुन रहे होते हैं तो Macbeth और बैंको चाहते हैं कि ये और भी कुछ बताएं।
लेकिन विचेस जो होती हैं वो वैनिश हो जाती हैं, डिसअपियर हो जाती हैं। और फिर बैंको और Macbeth भी जो होते हैं इनकी बात को थोड़ा बहुत इग्नोर कर देते हैं, बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं और वापस आ जाते हैं स्कॉटलैंड में। अब डंकन जो होता है, किंग डंकन, वो बहुत ज़्यादा खुश होता है Macbeth की बहादुरी से और Macbeth को जो है वो टाइटल दे देता है then of काउडार का। इससे पहले जो इस पोजीशन पे होता है then of काउडार के, ये क्या होता है, ट्रेटर यानी देशद्रोही निकल जाता है और जिस बैटल पे लोग गए होते हैं ना वहाँ पे उनका साथ दे रहा होता है। तो उसकी डेथ के बाद जो है वो टाइटल मिलता है Macbeth को then of काउडार का। और Macbeth को ये न्यूज़ कौन देती है कि वो then of काउडार बन गए हैं, रोज एंड एंगस। तो इस तरह जो है हमें फर्स्ट प्रोफेसी जो होती है विचेस की वो सही होती हुई दिखती है कि Macbeth जो है वो then of काउडार बन चुका है। किंग डंकन जो होते हैं वो Macbeth का welcome करते हैं, उसकी बहुत ही तारीफ करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं वो Macbeth और बैंको को दोनों ही। और फिर किंग डंकन जो है वो Macbeth से बोलते हैं कि सेलिब्रेशन के लिए आज जो है मैं Macbeth के कास्टल में यानी Macbeth के घर या महल कह लो, वहाँ पे मैं आज रात आऊँगा और रुकूंगा। और साथ ही साथ किंग डंकन जो होते हैं वो अनाउंस कर देते हैं कि जो उनका सन है मैलकम, बड़ा बेटा जो है वो जो है आगे चल के किंग बनेगा स्कॉटलैंड का। तो अपना एयर जो है वो अनाउंस कर चुके होते हैं। इस बात से जो है Macbeth थोड़ा सा जो है अपसेट होता है क्योंकि सेकंड प्रोफेसी के अकॉर्डिंग Macbeth जो है वो किंग बनेगा स्कॉटलैंड का। तो Macbeth क्या करता है ना, एक लेटर लिखता है अपनी वाइफ लेडी Macbeth को और उसमें जो है विचेस की जो भी तीनों प्रोफेसीज होती हैं वो बताता है अपनी वाइफ को और साथ ही साथ ये भी बोलता है कि किंग डंकन का जो है ना आज प्लान है, आज वो हमारे घर आएंगे और रुकेंगे। तो इतना जब लेडी Macbeth को पता चलता है ना तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती है और वो एकदम डिटरमाइंड हो चुकी है, वो अपना डिसीजन बना लेती है कि वो अपने हस्बैंड की हेल्प करेगी और कुछ भी करेगी कि उसका हस्बैंड जो है वो राजा बन जाए। और किंग डंकन का उनके घर आना उसको जो है एक अपॉर्चुनिटी लगती है कि इस अपॉर्चुनिटी को मैं मिस नहीं होने दूंगी। अब किंग डंकन जो है वो Macbeth के कास्टल आते हैं अपने गार्ड्स के साथ और लेडी Macbeth जो होती है वो प्लॉट कर रही होती है, Macbeth के साथ प्लानिंग कर रही होती है कि कैसे जो है उनको किंग डंकन को मारना है। तो पहले जो है Macbeth वो तो बहुत ज़्यादा एंथुसियाज्म दिखाता है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता है, लेकिन अब जो है ना उसको थोड़ा सा डर लगने लगता है, वो अपना माइंड जो है बदल देता है कि वो ये मर्डर जो है वो नहीं करेगा। तो Macbeth को ऐसा पीछे हटते देख के लेडी Macbeth को गुस्सा आता है, वो बहुत ज़्यादा परसुएट करती है, बहुत मनाती है Macbeth को कि जो प्लान हमने बनाया है उसको कैरी आउट करो, मैं जैसे जैसे कहती हूँ तुम करो, तुमको डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन Macbeth जो है वो मानता नहीं है। तो लेडी Macbeth क्या करती है, उसकी मैस्कुलिनिटी पे, उसकी मर्दानगी पे क्वेश्चन करने लगती है, बोलती है कि तुम बहुत ही कमज़ोर हो, तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी साहस नहीं है। और प्ले में ही जो है उसके कुछ वर्ड देखने को मिलते हैं, वो बोलती है Macbeth से अनसेक्स मी हेयर। इसका मतलब होता है कि मेरे अंदर जो फेमिनिन एनर्जी है ना उसको साइड कर दो और तुम जो नहीं कर पा रहे हो वो मैं खुद कर दूंगी। तो ये सब बातें जब लेडी Macbeth बोल रही होती है तो Macbeth फिर से राजी हो जाता है उस प्लान को आगे बढ़ाने में, वो एग्री कर जाता है अपने एम्बिशन को फॉलो करने के लिए। तो अपने प्लान के ही अकॉर्डिंग लेडी Macbeth क्या करती है, वाइन में जो है वो कुछ नशीली चीज़ें डाल देती है और गार्ड्स को पिला देती है, जो भी गार्ड्स होते हैं किंग के साथ आए हुए होते हैं। और जब Macbeth जो है मारने जाता है ना किंग डंकन को, तो उससे पहले जो है ना उसको बहुत डर लगता है, उसको एक विजन दिखाई देता है कि हवा में जो है उड़ता हुआ उसको एक खंजर, एक डैगर दिखाई देता है। इससे जो है Macbeth थोड़ा सा फिर से डर जाता है, लेकिन फिर भी अपने प्लान को कैरी करते हैं। और Macbeth क्या है, मार देता है किंग डंकन को उसकी नींद में ही। जब किंग सो रहा होता है Macbeth जाके उसको मार देता है और वो जिस खंजर से मारता है, जिस पे खून लगा रहता है, वो जाके सर्वेंट्स के पास में रख देता है। तो सर्वेंट्स के पास जो खंजर रखता है वो कौन होती है, लेडी Macbeth रखती है, मारने वाला Macbeth होता है। अब क्या होता है, कुछ टाइम बाद जो मैकडफ होता है ना, स्कॉटिश जनरल है ये भी, ये आता है Macbeth के कास्टल में। वो ये सब देख के शोर मचाता है। फिर Macbeth और लेडी Macbeth भाग के आते हैं, वो भी एक्टिंग करते हैं शौक में आने की। अब इससे पहले कोई कुछ कहता, Macbeth जो होता है ना वो ब्लेम कर देता है स्लीपिंग गार्ड्स को, क्योंकि उनकी वाइन में जो होता है नशीला पदार्थ होता है, वो सो रहे होते हैं। तो ये दोनों हस्बैंड वाइफ गार्ड्स को ब्लेम करते हैं और इससे पहले कि वो कुछ कहते हैं, Macbeth जो है वो स्लीपिंग गार्ड्स को ही मार देता है और सबको बताता है कि इन गार्ड्स ने ही जो है वो मर्डर किया है किंग का। लेकिन मैकडफ को थोड़ा बहुत जो है वो शक हो रहा होता है Macbeth के ऊपर। मैकडफ जो है वो अब थोड़े से शक में होता है और जो किंग डंकन के जो दोनों बेटे होते हैं ना, मैलकम और डोनलबेन, अब इनको लगता है कि इनकी जान को भी खतरा है, नेक्स्ट टारगेट ये हो सकते हैं, तो ये जो है स्कॉटलैंड छोड़ के भाग जाते हैं। तो मैलकम जो है वो भागता है इंग्लैंड में और डोनलबेन जो है वो भागता है आयरलैंड में। और अब क्योंकि किंग मारा जा चुका है और उसके दोनों बेटे भी भाग चुके हैं, अब कभी ना कहीं लोगों को ये भी लगता है कि ऐसा ना हो कि उनके बेटे ही जो है उनको मार के भाग गए हैं, तो कोई भी अब लीगल एयर नहीं है किंगडम का, तो इसीलिए जो है अब Macbeth जो है वो किंग बन जाता है स्कॉटलैंड का। और इसी तरह जो है वो विचेस की सेकंड प्रोफेसी भी जो है हमें पूरी होती हुई नजर आती है। अब सेकंड प्रोफेसी भी पूरी हो गई है विचेस की कि Macbeth किंग बन गया है स्कॉटलैंड का। अब Macbeth को याद आता है विचेस का थर्ड प्रोफेसी होती है, और वो क्या होती है आपको याद होगा कि बैंको के जो बेटे हैं ना वो अब जो है किंग बनेंगे स्कॉटलैंड के Macbeth के बाद, यानी बैंको अब जो है वो फादर होगा किंग्स का। Macbeth ये बिल्कुल नहीं चाहता, वो अब जो है किंग बने रहना चाहता है। तो वो क्या करता है कि बैंको को और उसके बेटे को फ्लेंस को बुलाता है एक फीस्ट में। सेलिब्रेशन हो रहा होता है Macbeth के किंग बनने पे, तो ये सेलिब्रेशन एक बैंकेट में होता है, रॉयल बैंकेट में। वहाँ पे जो है डिनर के लिए बुलाता है दोनों को ही। और Macbeth जो है तीन आदमियों को हायर करता है कि वो बैंको को और उसके बेटे को मार दें। तो इसमें जो है बैंको जो है वो तो मारा जाता है, लेकिन फ्लेंस जो है उसका बेटा जो है वो भाग जाता है, वो भागने में कामयाब होता है। अब ये उसी रात की बात होती है कि बैंकेट हॉल में जो है Macbeth डिनर कर रहा है, उसको अचानक से ना भूत दिखता है, घोस्ट दिखता है बैंको का, और Macbeth जो है थोड़ा सा डर जाता है, अजीब अजीब सी हरकत करने लगता है। और वो जो घोस्ट है वो सिर्फ बैंको को ही दिखता है। Macbeth जो है वो थोड़ा सा डर जाता है, अजीब बिहेव कर रहा है। लेडी Macbeth जो है उसको काम डाउन करने की कोशिश करती है।
सबको थोड़ा थोड़ा शक होने लगता है Macbeth के बिहेवियर से, लेकिन फिर लेडी Macbeth बोलती है कि ये ऐसे ही है, इनका नेचर यही है, ये अभी जो है थोड़े से बीमार हैं बट ये इनके लिए जो है नॉर्मल है। फिर सब दोबारा से अपनी पार्टी इंजॉय करने लगते हैं, लेकिन दोबारा ही Macbeth को क्या है घोस्ट दिख जाता है बैंको का, और अब जो है वो हद से ज़्यादा डर चुका होता है और वो फिर से बहुत अजीब अजीब बिहेव करने लगता है, बड़बड़ाने लगता है। उसको लगता है कि बैंको का जो घोस्ट है ना वो एक चेयर पे बैठ करके उसको घूर रहा है। इस बार जो है वो लेडी Macbeth नहीं काम डाउन कर पाती है Macbeth को और सबसे रिक्वेस्ट करती है कि अब वो पार्टी को छोड़ दे, Macbeth की तबीयत जो है वो ख़राब है। इस इंसिडेंट के बाद ना Macbeth बहुत ज़्यादा डर जाता है जब वो बैंको को घोस्ट को देखता है, तो अब वो डिसाइड करता है ना कि वो दोबारा से उन थ्री विचेस के पास जाएगा और उनसे पूछेगा कि आगे जो है क्या होने वाला है, उसकी किस्मत में और क्या लिखा है। तो जब वो विचेस के पास जाता है, केव में होती हैं वो, तो वो विचेस जो है ना उन-, उसको थ्री एपिरिशंस दिखाती हैं। क्या होता है, एक बॉइलिंग वाटर टाइप का कुछ दिखाते हैं, या आपने सीरियल में भी या फिर फिल्म में देखा होगा, तो एक बॉइलिंग वाटर का एक होता है और वहाँ से जो है ना थ्री शेप्स हमें देखने को मिलती हैं, या कह लो तीन घोस्ट दिखते हैं अलग-अलग। तो पहले एपिरिशन में होता है कि एक आर्मी हेड दिखता है, इन सब का मतलब क्या है इसको अभी मैं बताऊंगी। सेकंड एपिरिशन में देखने को मिलता है एक ब्लडी चाइल्ड, और थर्ड एपिरिशन में देखने को मिलता है अ क्राउन चाइल्ड। तो आर्मी हेड का मतलब होता है जिसमें विचेस उसको बोलती हैं कि वो मैकडफ से बच करके रहें। सेकंड एपिरिशन का मतलब होता है विचेस उसको बताती हैं कि no man born of women can defeat और किल Macbeth, कि औरत से जन्मा हुआ कोई भी आदमी जो है वो Macbeth को नहीं मार सकता है। थर्ड एपिरिशन का मतलब होता है he shall never be defeated until great Birnam woods come over to Dunsinane Hill. तो ये जो तीनों वार्निंग्स विचेस देती हैं Macbeth को, तो इसमें जो पहली और थर्ड वार्निंग होती है ना, ये सुन करके Macbeth जो है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाता है, क्योंकि ऐसा उसको लगता है पॉसिबल ही नहीं है कि कोई आदमी बिना औरत के जन्मा हो और जंगल खुद चल करके आए, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो उसको लगता है कि उसको अब कोई नहीं मार सकता है। लेकिन फिर से Macbeth क्या होता है, वो विचेस से पूछता है, कंफर्म करता है कि क्या ये सही है कि बैंको के जो बेटे हैं, जो आने वाली जनरेशन है वो स्कॉटलैंड रूल करेंगी। तो विचेस जो है इस बात को कंफर्म करती हैं कि हाँ, बैंको की आने वाली जनरेशन ही जो है वो रूल करेगी स्कॉटलैंड में। विचेस जो होती है ना उनको एक लाइन दिखाती है एट किंग्स की Macbeth को, और वो एट किंग्स जो होते हैं वो बैंको की जनरेशन से होते हैं। अब क्योंकि Macbeth को वार्निंग मिली है कि उसको मैकडफ से बच के रहना है, मैकडफ जो है वो उसकी जान ले सकता है, तो Macbeth क्या करता है, तीन आदमियों को उन्हीं को हायर करता है कि जाकर के मैकडफ को और उसकी फैमिली को ख़त्म कर दो। लेकिन इससे पहले ही क्या होता है कि मैकडफ जो है वो भाग चुका होता है इंग्लैंड में। इंग्लैंड में जो कि किंग डंकन का बड़ा बेटा जो होता है मैल्कम, वो भी वहाँ पे छुपा रहता है। एटलीस्ट एट लास्ट हमें पता चलेगा कि वहाँ पे छुप करके वो आर्मी तैयार कर रहा होता है, किंग एडवर्ड से हेल्प ले रहा होता है। तो जहाँ पे मैल्कम होता है ना वहीं पे जो है मैकडफ चला जाता है। ये दोनों मिलकर के बात करते हैं और डिसाइड करते हैं कि वो एक आर्मी लेकर के जाएंगे स्कॉटलैंड के खिलाफ और Macbeth से लड़ेंगे। इसी बीच जो रोज़ होती है वो न्यूज़ लेकर के आती है कि मैकडफ की वाइफ का और बच्चों का मर्डर हो चुका है।
ये बात सुन के मैकडफ जो है वो बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है, बहुत रोता है और वो कसम खाता है कि वो Macbeth से जो है इस बात का बदला लेगा। Macbeth के बिहेवियर में अब हमें थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिलता है प्ले में। तो अपने आप को सेफ फील करता है वो और चला जाता है दूर डंसिनैन हिल के कास्टल में चला जाता है। उसको लगता है कि वहाँ पे वो सेफ है। और दूसरी साइड हमें देखने को मिलता है कि मेलकम जो है मैकडफ के साथ आर्मी लेकर के मार्च करता हुआ आ रहा है डंसिनैन हिल के पास। साथ ही हमें लेडी Macbeth का स्लीप वॉकिंग सीन देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, फेमस है। स्लीप वॉकिंग सीन में दिखाता है कि वो अपने हाथ में मोमबत्ती लेकर के घूम रही होती है और बार बार जो है वो अपना हाथ धोने की कोशिश करती है। उसको लगता है कि उसके हाथ में जो है डंकन का खून लगा है, ब्लड लगा है और वो जो है अब धोया नहीं जा सकता है। Macbeth भी थोड़ा सा मैनिक हो गया है, पागल हो गया है, क्रूएल हो गया है। और उधर मेलकम की जो आर्मी है वो बिर्नम वुड तक पहुंचती है। वो और उसके जनरल जो है वो डिसाइड करते हैं, एक स्ट्रेटजी बनाते हैं कि वो खुद को बिर्नम वुड से ढक लेंगे, उनके नंबर्स नहीं पता चल पाएंगे किसी को और एकदम से जो है वो नोटिस नहीं किए जा पाएंगे। तो इसके लिए वो क्या करते हैं कि बिर्नम वुड जो ट्रीज होती हैं उसकी ब्रांचेस काट के अपने आगे लगा लेते हैं और चलना शुरू कर देते हैं। तो ऐसा लगता है कि पेड़ जो है वो खुद चल करके आ रहे हैं Macbeth के पास। दूसरी तरफ लेडी Macbeth की डेथ दिखाई जाती है। ऑफ स्टेज हमें पता चलता है कि लेडी Macbeth जो है वो मर चुकी है और शायद वो सुसाइड करके मरती है। इस खबर से Macbeth जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, बहुत ज़्यादा निराश हो जाता है। पेसिमिस्टिक फिलॉसफी दिखाई जाती है Macbeth की कि अब वो कुछ भी फील नहीं कर पा रहा है। वो लेक्चर देता है, स्पीच देता है कि अब ज़िंदगी के कोई भी मायने नहीं है, कि ज़िंदगी जो है वो एकदम मीनिंगलेसनेस हो चुकी है उसके लिए। अब मेलकम की जो फोर्स है वो कैप्चर कर चुकी है डंसिनैन को, लेकिन अभी भी Macbeth जो है वो अपने आप को बहुत ज़्यादा सेफ फील कर रहा होता है। वो अकेले ही लड़ने पहुंच जाता है और उन सब का मजाक उड़ाता है ये बोलते हुए कि औरत से जन्मा हुआ तो कोई मुझे मार ही नहीं सकता है। इस बात को सुनकर के मैकडफ जो है वो रिवील करता है कि उसका जो बर्थ है वो सिजेरियन से हुआ था, सी सेक्शन से हुआ था, तो वो अपनी माँ के पेट को फाड़ करके पैदा हुआ है। तो अल्टीमेटली वो कंसीडर होगा कि he was not born of women, उसका बर्थ जो है वो नेचुरल नहीं है, नॉर्मल नहीं है। ये सब सुनकर के Macbeth को रियलाइज़ हो चुका होता है कि अब उसका एंड जो है वो आ चुका है, उसको मारने खुद मैकडफ आया है। दूसरी चीज़ वो विमेन से भी बॉर्न नहीं है, और तीसरी चीज़ जो है बिर्नम वुड खुद चल के उस तक आई है, तो अब उसको लग चुका है कि उसका एंड आ चुका है। तो मैकडफ क्या है वो मार देता है Macbeth को, उसकी गर्दन अलग कर देता है और उसकी गर्दन ले जाके रख देता है मेलकम के आगे। और मेलकम जो कि सन है किंग डंकन का, वही फाइनली अल्टीमेटली क्या होता है, एंड में बनता है स्कॉटलैंड का किंग। तो यही हमें एंड में देखने को मिलता है कि किसी और की जनरेशन रूल नहीं कर रही है, बल्कि किंग डंकन का ही बेटा जो है वो किंग बनता है स्कॉटलैंड का। तो ये थी Macbeth की समरी। आज की इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं, वीडियो बहुत लंबी हो रही है। नेक्स्ट वीडियो में हम Macbeth से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं, नोट समझ आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करें, अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.